हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel government job updates. तो दोस्तों आज से हम लोग Geography की सीरीज शुरू कर रहे हैं, ठीक है। वन बाई वन सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे इसमें। तो आज का जो हमारा लेक्चर है, पहला लेक्चर, वो होगा latitude, longitude, time, time zones and international date line, ठीक है। तो वन बाई वन इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले चलते हैं latitude की तरफ। तो latitude क्या है? Latitude एक हॉरिजॉन्टल लाइन है जो कि अर्थ पर ड्रॉ की गई है। वो एक imaginary लाइन है दोस्तों, ठीक है। वो एक्चुअली लाइन नहीं होती है, खाली इमेजिनरी एक लाइन ड्रॉ किया गया है। अब ये लाइन सबसे पहले ड्रॉ कैसे हुई है, तो इसको क्या किया ज्योग्राफर्स ने, सबसे पहले नॉर्थ पोल, ठीक है, और साउथ पोल, इन दोनों को एक सिंगल लाइन से उन्होंने लाइन खींच दिया, ठीक है। अब इसका जो मिडिल पॉइंट था वहाँ से उन्होंने क्या किया, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की, ये वाली, ठीक है। अब उस हॉरिजॉन्टल लाइन को उन्होंने बोला कि ये है रेफरेंस लाइन, और इसको बोल दिया ये है जीरो डिग्री लाइन, जिसको हम equator के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब सपोज किसी पॉइंट का हमको latitude निकालना है, सपोज मुझे निकालना है इस पॉइंट का latitude, ठीक है। तो इसका latitude कितना होगा, इन्होंने क्या किया कि equator से कोई लाइन जितना डिग्री बनाती है ना, देखिए इस वाले फोटो में देखते हैं, ये हमारी हो गई रेफरेंस लाइन, ठीक है, ये हो गया हमारा पॉइंट। अब ये तो बेस लाइन हो गई हमारी, ठीक है। अब इस पॉइंट का अगर हमको निकालना है तो इस पॉइंट को जब इस लाइन से मिलाएंगे तो इस equator से ये जितना एंगुलर ये डिस्टेंस बनाएगी ना दोस्तों, उसको कहेंगे उतना डिग्री latitude. मतलब ये हो गया, अगर ये एंगल 30 डिग्री का है तो इसको कहेंगे 30 डिग्री latitude. तो जनरली डेफिनेशन क्या हो गया, angular distance of a place from equator, ठीक है। समझ में आया दोस्तों। ऐसी अगर यहाँ का निकालना है तो सेम equator से रेफरेंस लेके ड्रॉ किया, ये आया 45, तो ये हो गई हमारी 45 डिग्री latitude, ठीक है। ऑल जो क्या कहते हैं latitude जो होती है वो सारी की सारी कंसेंट्रिक सर्कल इनको कहा जाता है। क्यों कहते हैं, क्योंकि हर latitude का अगर आप देखेंगे तो उनका जो सेंटर है ना वो सेम है, एक ही लाइन है जो सेंटर, इसलिए इनको कंसेंट्रिक सर्कल भी कहा जाता है। इसको याद रखिएगा दोस्तों, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर्स में भी आ जाता है कभी-कभी कि latitude are also called the concentric circle. तो latitudes को दोस्तों पैरेलल्स भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि दो latitudes के बीच में डिस्टेंस होता है वो इक्वल होता है। हर एक डिग्री चेंज होगा अगर latitude तो डिस्टेंस चेंज होगा 110 किलोमीटर, ठीक है। इसलिए इनको पैरेलल्स भी कहा जाता है। चाहे आप equator से लेके पोल्स तक किसी भी, ए, latitude में एक डिग्री चेंज का अगर डिस्टेंस नापेंगे तो वो इक्वल होगा, ठीक है। अब चलते हैं कि latitude कितने डिग्री तक चेंज होता है। अब सपोज ये वाला equator जो रेफरेंस लाइन लिया था हमने वो equator 0 डिग्री था, ठीक है। तो नॉर्थ में जाएंगे तो 90 डिग्री तक, ठीक है, और साउथ में जाएंगे तो 90 डिग्री तक, तो टोटल 180 डिग्री तक latitude चेंज होता है, ठीक है। नॉर्थ में 90 और साउथ में 90, ये याद रखिएगा। अब चलिए एक एक करके पॉइंट्स देख लेते हैं कि जब हमने बताया एंगुलर डिस्टेंस बता दिया, latitude are concentric circle हो गया, ठीक है, they are parallel to each others हो गया, distance between two latitudes are equal already बता दिया मैंने।
लार्जेस्ट latitude is equator, ठीक है, वो जाहिर सी बात है, अगर कोई सर्किल है तो जो उसका मिडिल पाथ होगा, जैसे ये वाला है, ये सर्किल सबसे बड़ा बनेगा तो ये latitude सबसे बड़ा हो गया। जैसे ही हम लोग पोल की तरफ जाते रहेंगे तो पोल्स का latitude जो सर्किल होगा वो कम होगा। तो लार्जेस्ट latitude अगर पूछता है कहाँ है तो equator पे है, ठीक है। ट्रॉपिक्स हीट सरप्लस होता है, टेम्परेट हीट, हीट डेफिसिट होता है, वो भी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो अब चलते हैं कि कुछ latitudes फेमस हैं, अब वो फेमस latitude क्या क्या है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो जीरो डिग्री सबसे पहला फेमस latitude हमारा हो गया जीरो डिग्री equator, ठीक है। उसके बाद दूसरा फेमस latitude साढ़े तेईस डिग्री पे है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तीसरा latitude साढ़े तेईस डिग्री साउथ में है ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में, ये साढ़े तेईस डिग्री साउथ में, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट ये latitude sixty six point five ये वाला इंपॉर्टेंट है, और एक इंपॉर्टेंट है ये नीचे साउथ में सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अब जानते हैं कि जो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव नॉर्थ और ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव साउथ के बीच में जो एरिया होता है ना, इसको कहते हैं ट्रॉपिक, ठीक है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा हीट, अ, सरप्लस होता है, वो मैं भी आपको बताऊंगा। और जो तेईस डिग्री पॉइंट फाइव से, अ, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री के बीच में होता है, इसको कहते हैं टेम्परेट जोन, जो कि ट्रॉपिक से कम हीट, अ, होता है उसमें, ठीक है। और जो पोलर होता है ना, वो तो एकदम हीट डेफिसिट एरिया होता है, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव से लेके पूरा नाइन्टी डिग्री तक जितना ईजर होता है वो पोलर है, यहाँ पे एकदम ही हीट कम होता है। देखिए जैसे इस, अ, मैप में दे, इसमें अर्थ में देख सकते हैं आप, जो ये पोर्शन है ये हो गया आपका ट्रॉपिक्स जो, अ, ट्रॉपिक रीजन, ठीक है, इसको टॉरिड जोन भी कहा जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका टेम्परेट जोन, ठीक है, ऊपर और नीचे दोनों तरफ, और ये ऊपर का हो गया आपका पोलर। तो चलिए, तो अब चलिए ये समझते हैं कि अगर हीट सरप्लस और हीट डेफिसिट रीजन बनते क्यों हैं। तो सपोज अगर अर्थ, अभी हमारा क्या है, अर्थ स्फेरिकल शेप में है, अगर अर्थ एक फ्लैट सरफेस होता, ठीक है, ये सन है, ये अर्थ है, तो सीधा सीधा पूरे एरिया पे हीट पड़ता, तो पूरे सन में हीट जो होता इक्वल होता, ठीक है। क्योंकि अर्थ स्फेरिकल है तो जो स्फेरिकल शेप ही होता है ना, तो ये हो गया आपका सन, तो यहाँ का डिस्टेंस कम हो गया, और वहीं अगर पोल तक की डिस्टेंस की बात करें तो ज़्यादा हो गया। तो कोई एक पर्टिकुलर सोर्स है हीट का, वहाँ से जितना वो डिस्टेंस ट्रैवल करता जाए वैसे वैसे हीट की इंटेंसिटी है जो वो कम होती जाएगी। तो वही सेम चीज़ लागू होता है। अब देखिए ये अर्थ है, ठीक है, अब जो यहाँ सन है तो सन की रेज निकला, तो सन ने इसको स्ट्राइक किया ट्रॉपिक रीजन को डायरेक्टली, डिस्टेंस भी कम ट्रेवल किया और डायरेक्ट स्ट्राइक किया है, तो यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब होगा। वहीं अगर, अ, टेम्परेट या फिर आप पोलर की बात करें तो यहाँ से टेम्परेट जाने में एक तो उसका स्लाइट एंगल हो जाएगा, ठीक है, तो डायरेक्ट, अ, जो सन की रेस है वो नहीं पड़ेंगी रीजन पे, तो उससे इंटेंसिटी कम मिलेगी इसको, ठीक है। और दूसरी बात है कि इसको डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा, तो उससे वो जैसे डिस्टेंस ट्रैवल करेगा वो अपनी हीट शेड करता जाएगा, तो जब पहुंचेगा तो हीट कम होगी उसमें, तो इसलिए ये रीजन जो होता है वो होता है हीट डेफिसिट, और जो ये ट्रॉपिक रीजन होता है ये होता है हीट सरप्लस, ठीक है। तो इस हीट डिफरेंस से हमारा प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है अर्थ पे जगह जगह, और उस प्रेशर डिफरेंस के चलते ही विंड का डेवलपमेंट होता है। ये पूरी प्रोसेस हम क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे।
अब चलते हैं Longitude की तरफ। तो सवाल ये था कि अब Longitude के लिए रेफरेंस लाइन क्या लें, मतलब कैसे ड्रॉ करें रेफरेंस लाइन। तो सारे latitude तो सेम है, अगर आप सबको काउंट करेंगे तो सबका डिस्टेंस होगा ना Longitude का, वो सेम ही आएगा। तो अब इस केस में अब रेफरेंस लाइन क्या लें हम लोग, तो इस केस में एक ज्योग्राफर ने क्या किया कि एक लंदन के पास सिटी है ग्रीन meridian, ठीक है, तो ग्रीन meridian के पास से जो होती हुई जो Longitude जा रहा था उसको उन्होंने बोला ये है रेफरेंस Longitude, मतलब ये जीरो डिग्री Longitude है। तो अब सवाल ये आता है कि वो ग्रीन meridian सिटी ही क्यों उन्होंने चूज़ किया उस समय। तो उसके दो बड़े रीजन थे। पहला रीजन कि ग्रीन meridian में एक रॉयल ऑब्जर्वेटरी थी, ये देखिए ये है रॉयल ऑब्जर्वेटरी, ठीक है, तो वो ग्रीन meridian सिटी में थी और जो मोस्ट ऑफ द अपने ज्योग्राफर्स थे उस समय के वो इसी ऑब्जर्वेटरी से थे, तो उन्होंने इसलिए ग्रीन meridian को चूज़ किया। दूसरा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का टाइम चल रहा था उस समय, तो यूके वाज द लीडर उस समय, ठीक है, तो लंदन और यूके की कैपिटल थी, तो इसलिए उन्होंने बोला चलिए यही ले लेते हैं ग्रीन meridian एज अ। तो इस ग्रीन meridian को prime meridian भी कहा जाता है। तो अब जब ये लाइन ड्रॉ हो गई ग्रीन meridian वाली, तो अब उसके रेफरेंस में जितने भी पॉइंट्स के एंगल्स आने लगे, जैसे सपोज ये जीरो, ये हमारा prime meridian, ठीक है, अब हम इस पॉइंट का अगर निकालते हैं कि ये कितने डिग्री Longitude पे है, तो इससे सेंटर से जितना एंगल बन रहा है ये, इस, ये हो गया आपका Longitude का एंगल। तो ये अगर 90 डिग्री है तो इस पॉइंट का आ गया आपका 90 डिग्री, ठीक है। ऐसे ही सेम इस पॉइंट का यहाँ से देखेंगे तो ये आ गया 10, तो ये 10 डिग्री, ऐसे ये 20, 30, तो इन्होंने ऐसी सारी ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब चलते हैं ग्रीन meridian से जब वो 180 डिग्री पहुँचे तो 180 डिग्री में अब उन्होंने बोला कि अब एक ऐसी भी लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी जहाँ से हमारा दिन की शुरुआत हो, मतलब एक कोई ऐसा पॉइंट तो होगा ना जहाँ पे हम ये सोचेंगे कि यहाँ से नए दिन की शुरुआत हो रही है, तो उसको बोला गया इंटरनेशनल DATELINE, जहाँ से नया दिन शुरू होता है। तो थोड़ा और इन्फॉर्मेशन जानते हैं दोस्तों। देखिए ये हो गया आपका जीरो डिग्री, ठीक है, prime meridian. तो जीरो डिग्री से ई west की तरफ जाएंगे 180 डिग्री, ठीक, और east की तरफ जाएंगे तो ये 180 डिग्री, ठीक है। तो टोटल जो हो गया अर्थ का वो होता है थ्री थ्री सिक्सटी डिग्री। तो अगर हम Longitude की बात करें तो Longitude कितना टोटल घूमता है, थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है, जीरो meridian से east में 180 एंड west में। अब यहाँ देखिए जो अर्थ है इसको एक रिवॉल्यूशन करने में लगता है 360 डिग्री घूमता है, ठीक है, और ये घूमेगा 24 घंटे में। तो अगर हम ये बात करें कि एक घंटे में कितना घूमेगा तो 360 डिवाइड बाई 24 मतलब 15 डिग्री में एक घंटा। मतलब अर्थ पे अगर कोई प्लेस जीरो डिग्री यहाँ पे है meridian पे, तो अगर यहाँ पे 15 डिग्री west में चले जाएं तो एक घंटा हमारा कम या ज़्यादा होना चाहिए। तो इस केस में क्या होना चाहिए, अगर हम वेस्टर्न साइड जाते हैं तो हमारा एक घंटा हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे अगर सपोज 12 बज रहा होगा तो यहाँ पे बज रहा होगा 11।
ठीक है। तो अब इसमें देखते हैं, तो ये जो है इंटरनेशनल DATELINE, ठीक है। दिन की शुरुआत करते हैं हम किस तरफ से, इस तरफ। तो अगर यहाँ पे सनराइज़ हो रहा है, सपोज यहाँ पे 31 दिसंबर को सनराइज़ हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा, यहाँ पे हो रहा होगा 30 दिसंबर को सनराइज़। मतलब ये जो इंटरनेशनल DATELINE है इसको क्रॉस करते ही एक दिन बढ़ जाता है। तो इसीलिए लोग बोलते हैं कि अगर आप व-, east से west में जा रहे हैं, ठीक है, east से west में जा रहे हैं, तो आपका एक दिन लॉस हो जाएगा। क्योंकि सपोज 30 तारीख है, वो है, हो आप यहाँ पे, ठीक है, और ये 31 तारीख है, तो 30 से जब 31 में जाओगे तो एक दिन कहाँ गया आपका, आपको पता चलेगा कि 30 नहीं, आज तो 31 तारीख है, तो एक दिन लॉस हो गया। सेम इसी तरीके से अगर आप west से east में जाओगे तो आपको एक दिन एक्स्ट्रा मिलेगा। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज यहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, ठीक है, लोग इसमें सेलिब्रेट कर रहे हैं न्यू ईयर पार्टी रात को। अब आपने रात को न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट की, यहाँ पे क्या है 30 की रात, आपने न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट की, अगले दिन सुबह हुआ, सुबह हुआ 1 जनवरी, यहाँ पे हो गया सुबह 31 दिसंबर, तो फिर आप ये लाइन क्रॉस करके इधर आ गए, तो मतलब अब आप 31 जनवरी को वापस आ गए, तो उसके बाद फिर आप 31 को सेलिब्रेट कर सकते हो। तो अगर आप वे-, west से east में जा रहे हो तो आपको मिलेगा एक दिन का गेन, मतलब एक दिन एक्स्ट्रा। तो अब हर कंट्री ने अपने फिजिबिलिटी के हिसाब से अपना एक स्टैंडर्ड टाइम सेट कर लिया है दोस्तों। जैसे इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया ने 82.5 डिग्री, मतलब 82 डिग्री 30 मिनट्स पे अपना जो मेन स्टैंडर्ड टाइम है वो सेट किया हुआ है। मतलब यहाँ पे जितना टाइम हो रहा होगा according to G M T, green meridian time, ठीक है, उसके हिसाब से पूरे इंडिया में वो टाइम उतना ही शो होगा। एग्जाम्पल देखते हैं, सपोज कि आपका ये क्या है 82.5 डिग्री, ठीक है। अब हम सपोज मान लेते हैं कि जीएमटी पे ग्रीन meridian पे 12 बज रहे हैं, ठीक है, 12 बज रहे हैं, तो जी ग्रीन meridian यूके इस तरफ होगा, west साइड। तो अब हम west से east की तरफ जा रहे हैं कितना, 82.5। तो अगर हम बात करें कि 15 डिग्री में एक घंटा मिल रहा था, ठीक है, तो 75, अ, डिग्री में कितना मिल जाएगा आपको, 5, और फिर बचा 7.5, तो 7.5, अ, डिग्री में मिल जाएगा अपने को आधा घंटा, ठीक है, 30 मिनट। तो इसलिए हमने ये जो सेट किया है Indian standard time, ये है 5 आवर्स 30 मिनट्स, ठीक है दोस्तों। ये देखिए 5 आवर 30 मिनट्स हमारा प्लस है ग्रीन meridian टाइम से। अगर यूके में 12 बज रहा है तो इंडिया में बज रहा होगा पाँच बज के तीस मिनट। लेकिन इंडिया ने अपना एक टाइम जोन रखा है, इतना आसान नहीं था दोस्तों ये, क्योंकि इंडिया का अगर डायमेंशन देखें west से east की तरफ, देखिए ये है 97 डिग्री east, ठीक है, ये है अपना 68 डिग्री east. तो 68 और 97, समझ रहे हैं दोस्तों, 29 डिग्री का डिफरेंस है ये, 29 डिग्री, 29 डिग्री में 2 घंटा चेंज हो जाता है। लेकिन चलिए फिजिबिलिटी के हिसाब से इंडिया ने अपने इलाहाबाद के पास जो टाइम जोन सेट किया है वो उसके हिसाब से पूरे कंट्री में हमारा टाइम देखते हैं।
अब बहुत सारी ऐसी भी कंट्री हैं जो लैंड के मामले में बहुत ज़्यादा बड़ी हैं, जैसे कि रशिया हो गया अपना। तो रशिया ने क्या किया है, सात टाइम जोन में अपने को डिवाइड कर रखा है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, अपने फिजिबिलिटी के हिसाब से। अब ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि यहाँ पे सपोज सुबह के छः बज रहे हो, अब यहाँ पे अभी दिन निकला नहीं है, पता चला है ग्यारह बजे तक भी दिन नहीं निकला और हम बोल रहे हैं कि सुबह के छः बज रहा है, तो ऐसा भी नहीं सही लगता। तो चलिए अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जिस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एक है कि अगर एक बज रहा है ग्रीन meridian टाइम, अगर पे एक पी एम हो रहा है, ठीक है, तो नब्बे डिग्री east में कितना बज रहा होगा। देखिए जी एम टी में एक बज रहा है तो east में जाएंगे तो 90 डिग्री, 90 डिग्री का मतलब हो गया सिक्स आवर्स। तो east में जा रहे हैं हमको, तो हम टाइम को क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो वन प्लस सिक्स मतलब सेवन पी एम होना चाहिए, तो आंसर है टू।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर Indian standard time पे 10 बज रहा है सुबह का, तो ये बताइए कि 90 डिग्री पे लोकल टाइम कितना हो रहा होगा। अब देखिए इंडियन टाइम कितना है 2.5 डिग्री पे, तो 2.5 डिग्री पे 10 बज रहा है, तो अब हमें 90 डिग्री पे निकालना है, तो दोनों का डिफरेंस कितना है 7.5 डिग्री। तो हम जानते हैं कि 15 डिग्री में एक घंटा चेंज होता है, तो 7.5 में कितना हो जाएगा, आधा घंटा। तो अब 90 डिग्री इसने बोला है लोकल टाइम मतलब east में, तो आधा घंटा ऐड हो जाएगा, तो इसका आंसर हो गया दस बज के तीस मिनट ए एम। तो ये थी complete detail about longitude latitude. तो I hope आपको समझ में आया हो, इस तरह के क्वेश्चन आए तो I hope आप इजीली कर लेंगे। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।